क्या फ़िल्म इंडस्ट्री की एक एक्ट्रेस जो साउथ की फ़िल्मों से हिंदी फ़िल्मों में आई थी, उसके पास नहीं है काम? क्या वो एक्ट्रेस जो बड़े बड़े सुपरस्टार के साथ फ़िल्में साइन कर रही थी और बड़े एक्टर्स के साथ ही उन्हें फ़िल्में ऑफ़र हो रही थी, क्या इस एक्ट्रेस के पास काम की कमी है? वेल, ऐसी ही कुछ खबर सामने आई है। ये एक्ट्रेस और कोई नहीं है, बल्कि sushant singh rajput मामले में भी इनका ड्रग्स केस में एक बार नाम आ चुका है और इन्होंने मीडिया के खिलाफ हाईकोर्ट में रिक्वेस्ट भी की थी कि इनके केस की मीडिया कवरेज नहीं करे। बात कर रही हूं Rakul Preet Singh की। Rakul Preet Singh के लिए सोशल मीडिया पर एक बात चल रही थी कि उन्हें तेलुगु फ़िल्म इंडस्ट्री में कोई फ़िल्म ऑफर नहीं कर रहा है क्योंकि Rakul Preet जो है ज़्यादा हिंदी फ़िल्में कर रही है। ऐसे में Rakul Preet Singh की जो आखिरी तेलुगु फ़िल्म थी चेक, वो भी फ्लॉप हुई थी और उसके खराब रिजल्ट का भी असर उनके साउथ के करियर पर पड़ा है। इनफैक्ट एक रिपोर्ट आई सामने जिसमें Rakul Preet Singh के लिए कहा गया कि नो वर्क इन टॉलीवुड। अब इसी रिपोर्ट पर Rakul Preet Singh ने रिएक्ट किया है। इस रिपोर्ट को शेयर करते हुए Rakul Preet Singh ने कहा है, मैं ये सोच रही हूं कि मैंने ये बात कही कब। एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन ही होते हैं और इस एक साल में अगर आप छह से ज्यादा फिल्में एडजस्ट कर सकते हैं तो प्लीज मुझे और मेरी टीम को हेल्प कीजिए, क्योंकि यही मेरा हाल है, मैं साल की छह फिल्में कर रही हूँ। तो कुछ इस तरीके से अपने काम नहीं मिलने की बातों पर खंडन किया है Rakul Preet Singh ने। इस वक्त वो साल की छह फिल्में कर रही है। काइंड ऑफ इन्हें कह सकते हैं कि ये लेडी अक्षय कुमार हैं। Rakul Preet इस वक्त डॉक्टर जी अजय देवगन के साथ मेडे, रॉनी स्क्रूवाला की फिल्म छतरी वाली, जिसमें वो एक कॉन्डम एग्जीक्यूटिव का किरदार निभाएंगी, वो फिल्म कर रही हैं। और साथ ही इस वक्त Rakul Preet Singh को इंडस्ट्री में काफी फिल्में ऑफर हो रही है और जैसा कि उन्होंने खुद ने क्लियर कर दिया कि आने वाले टाइम में उनकी छह फिल्में आएंगी।